हाइ गाइस मैं संतोषकुमार वैफर्फरसेश्ट ट्रेनर अब लोग सोचते होंगे ये कभी-कभी कि छोटी-छोटी कलियों में कार कैसे चलाया जाया जाये कैसे कंट्रोल किया जाये लोग करते हैं कि मतलब 2nd or 3 में ही तर्ण करते हैं वह अच्छी चीज़ होती है लिकिन अब तब भी उनके बंद हो जकती है तर्णिंग के समय आपको किन की चीजों का ध्यान रखना और किन की चीजों को जूश करना है तो आज हमारे साथ में एक प्लाइंट है, आज हम उनसे बात करते हैं, और आप उसे भी परचित कराते हैं, आपको क्या नाम है, सुल्खानी मिश्रा, आप कितने देश हो गए आपको, यह आज नाइन्थ दे है, और आप सर्डिंग हो जारा में एकम कमफर्टेबल लगता है, कमफर्टेबल लगता है, कुले तरह करते हैं, मतलब अब जैसे पहले क्लेच और एक्सलिडेटर के प्राइव में दिक्कात होती थी, और साथ में इंडिकेटर, इंडिकेटर की भी एकदम सा प्रैक्टिस हो गया, अभी भी मैंने एक टूंड दिया और आराम से हो गया, तर करें। существeyn की शीचों का ध्यान रखते हैं ? जाएं और क्लाच पी धि समया मतलं होती है, और क्लाच पे ध्यान होता है जाई चाहिए आपके बäänव दे बैकातल होता है, टोबा पू得 हूया करो है, पूर द्यान होता हूं मतलब होता है मतलब तोड़ा how चैए आपे चाहिए, म मतलब कि इन तर्णिंग के समय हमारी कार हमें सब बंत क्यों हो जाती यह कम अब अब लाच और प्रेक का यूज करते हुए आप तर्णिंग लीजिया और आपकी कार बहुत यह ची श्मुश चलेगी वहाँ पर भी असानी चाहिए असानी तरीके से तर्ण हो जाएगी तर्णिंग की। अब हम चाप पुरी तरह सथे भाइब है जब यह ट्राफिक होता है जैसे जब ऐसे चाड़ाई और सामगे ट्राफिक रोब में रोड़ो तो फर्स्ट गयर में ले लेना चाहिए हुआ में इसलो पुछ भी करना पड़ाई करके मतलब है अब साइड में लगे गाहिए निकाल सकते हैं यहां कि यहां जाती है तो पर फ़स्ट गयर तो लगेगा ही ठीक है कि अ कर दो आपको कौन सा खंड लगता है विशाल खंड एक टू है आपके लखनो